दोस्तों अगर आप scalping करना चाहते हैं तो आप ये चीज़ जो है वो Dhan पे भी कर सकते हैं। Dhan जो है वो trading and investing platform है और यहाँ पे जो है आपको लॉगिन कर लेना है। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो मैंने लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो उसमें जाके एक बार अकाउंट बना लीजिए। तो लॉगिन पे क्लिक करने के बाद एक क्यूआर कोड आ जाएगा और फिर यहाँ पे प्रोसीड अहेड टू ट्रेड का भी ऑप्शन आ जाएगा, उस पर क्लिक कर लीजिए। एक बार टर्म्स एंड कंडीशन जो है अच्छे से पढ़ लीजिए। और फिलहाल जो है दोस्तों हम हैं Dhan के वेब पेज पे। तो यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं web dot Dhan dot co वाले वेबसाइट पे है हम, और ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे जो भी इंडेक्स है आपके यहाँ पे नज़र आ जाता है। अगर आपको इंडेक्स चेंज कर लेना है तो आपको यहाँ पे सिर्फ एक एरो है उस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपकी मन पसंदीदा जो भी इंडेक्स आपको लगाने हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम इंडिया विक्स लगा देते हैं तो यहाँ पर इंडिया विक्स के सारे डिटेल्स आ जाएंगे। यहाँ पे इसकी एट द मनी प्राइस और यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस, ये सारी चीज़ें अवेलेबल है। यहाँ पर जो है दोस्तों हम फिलहाल है होम वाले टैब पे। होम के टैब में दोस्तों आपका पोर्टफोलियो भी यहाँ पे आपको दिख जाता है। यहाँ पे ऑल पे है फिलहाल, तो अगर यहाँ पे आई पे क्लिक करेंगे तो हाइड या फिर शो कर सकते हैं आप। अगर स्टॉक्स ही देखने तो स्टॉक्स देख सकते हैं, म्यूचुअल फंड देखने चाहते हैं म्यूचुअल फंड जो है वो भी देख पाएंगे, ईटीएफ भी देख पाएंगे। और इसमें जो है आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी है, करंट वैल्यू कितनी है और ओवरऑल आपका प्रॉफिट कितना बना है वो भी दिख जाएगा। आज का प्रॉफिट एंड लॉस, ये सारे परसेंटेज में भी दिख जाएंगे। यहाँ पर जो है दोस्तों आपको invest and trade on stock exchanges का ऑप्शन है, तो अगर आप trading करना चाहते हो स्टॉक में तो equities, mutual funds, ETF, options, futures, commodities, ये सारी चीज़ों में भी आप बिल्कुल ट्रेड कर सकते हो Dhan के ऐप पर। Dhan के वॉलेट में आपके पास कितने पैसे अवेलेबल है, मार्जिन कितना यूज़ किया है, यूटिलाइजेशन कितना है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो। अगर आप टॉपअप करना चाहते हो वो भी कर पाओगे। और नीचे अगर और भी स्क्रॉल करोगे तो मार्केट वॉच का एक सेक्शन आ जाता है। अगर आप चाहते हो तो एनएसई और बीएसई यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बीच आप यहीं से टॉगल भी कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर लेफ्ट साइड में एक चीज़ आपको दिख जाती है जो कि है वॉच लिस्ट। इसको हम कहते हैं वॉच लिस्ट। तो फिलहाल जो है हम इन्वेस्टेड वाले वॉच लिस्ट पे है। आपको यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे तीन अलग अलग तरह के वॉच लिस्ट दिख रहे हैं। तो फिलहाल जो है हम वन पे अगर जाते हैं तो मैंने इस वॉच लिस्ट को जो है Dhan एफ एन ओ के नाम से सेव करा हुआ है और Dhan एफ एन ओ में मेरे जितने भी मन पसंदीदा स्टॉक्स इंडेक्स जो है वो मैंने यहाँ पे सेव करके रखे हैं ताकि हर बारी में आपको यहाँ पे सर्च करके देखना ना पड़े। अगर आप चाहते हैं वॉच लिस्ट टू भी देख सकते हैं, scalping के लिए मैंने अलग से वॉच लिस्ट बना कर रखी है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा साइड में जो है आप मार्केट्स का टैब देख सकते हैं। मार्केट्स में आप यहाँ पे ट्रेंडिंग ऑन Dhan पे यानी most search stock, most bought stock, यानी जो भी आज के दिन का ट्रेंडिंग है ये सारे स्टॉक्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर आप मोस्ट सोल्ड स्टॉक्स देखना चाहते हैं तो वो भी यहीं से देख सकते हैं। तो काफ़ी आसान करा गया है Dhan के वेब पेज के ऊपर। अगर आप मार्केट स्कैनर पे चले जाते हैं तो आप देख सकते हैं markets are active and stocks जो है वो स्कैन करके बता देगा।
वेदांता का आज के दिन में जो है स्टॉक्स ऑन डे लो है, इसका एलटीपी जो है, इसके वॉल्यूम जो है, ये सारी चीज़ें आपको यहीं से दिख जाएंगे। मार्केट एक्शन का भी आपको यहाँ पे एक टैब दिख जाता है, अगर ऑप्शन पे चले जाओगे तो ये सारी चीज़ें आप यहीं से देख सकते हो। काफ़ी सारे अलग अलग तरह की चीज़ें अवेलेबल करे गए हैं। ऑप्शंस पे चले जाते हो, यहाँ से ऑप्शंस भी आप देख सकते हो, ओ आई गेनर, ओ आई लूज़र, सारी चीज़ें। फिर आता है दोस्तों वॉच लिस्ट। वॉच लिस्ट में अगर हम चले जाते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे बताया कि वॉच लिस्ट आप देख ही पाते हो, अगर यहाँ से आप सिलेक्ट भी कर लेते हो वॉच लिस्ट तो यहाँ पे भी आपको आपके वॉच लिस्ट के नाम वगैरह जो भी है ये दिख जाएंगे डिटेल्स। फिर जो है मैंने scalping करके एक और ऑलरेडी वॉच लिस्ट बना कर रखी है, पर आपके मैं एक बात दिखा देता हूँ कि वॉच लिस्ट अगर बनानी है नहीं तो कैसे बनाएं। तो यहाँ पर जो है आपको सेटिंग्स का आइकॉन दिया गया है, उस पर क्लिक कर लीजिए और यहाँ से आप आपकी वॉच लिस्ट जो है पूरी पूरी मैनेज कर सकते हैं। इन्वेस्टेड जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट आ जाती है जब आप इन्वेस्ट कर लेते हो। एक, एक बार भी अगर आपने इन्वेस्ट कर लिया तो आपकी इन्वेस्टेड वॉच लिस्ट में ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा। अगर कोई वॉच लिस्ट डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो, अगर एडिट करना चाहते हो तो एक पेंसिल का आइकॉन दिख जाएगा, वो भी कर सकते हैं, हाइड भी कर सकते हैं, अनहाइड भी कर सकते हो। और नई क्रिएट करने के लिए यहाँ पे ऐड न्यू वॉच लिस्ट का ऑप्शन दिया गया है, तो ऐड न्यू वॉच लिस्ट पर कर लेंगे। और यहाँ पे जो है हम sahitrade यानी अपने चैनल के नाम से वॉच लिस्ट बना लेंगे। और अगर आपको सेव करनी है तो आपको सिर्फ यहाँ पे टिक मार्क पे क्लिक करना है। अगर आप, आपको नहीं बनानी है, आप मन आपका बदल देते हो तो क्रॉस पे क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने sahitrade नाम की एक वॉच लिस्ट बना दी है। इसमें ज़ीरो आइटम्स है क्योंकि अभी अभी बनाई गई है और ऊपर जो है अपडेट हो चुका है, sahitrade नाम की वॉच लिस्ट आ चुकी है। तो इसके बाद जो है दोस्तों हम क्लोज मैनेज पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो sahitrade पे तो हम आ चुके हैं, पर वॉच लिस्ट जो है फिलहाल एम्प्टी है। तो वॉच लिस्ट में ऐड कैसे कर सकते हो, देखिए इसके लिए आप यहीं से सर्च कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ से भी आप सर्च कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहीं से सर्च कर लेंगे। तो फॉर एग्जांपल मैं as an example Yes Bank को ले रहा हूँ। तो अगर येस बैंक को आपको ऐड करना है तो यहाँ से आप वॉच लिस्ट भी देख सकते हैं। अगर आप चार्ज देखना चाहते हैं, ट्रेडिंग व्यू देखना चाहते हैं तो यही से कर सकते हो। आपको नेसेसरीली वॉच लिस्ट में ऐड करने की वगैरह बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बाय सेल भी यही से कर सकते हो। हाँ, वो कैसे करना है हम बाद में देख लेंगे, पर फिलहाल जो है यही से ऐड कर लेंगे। हाँ, इसमें जो है दो येस बैंक क्यू आर है, एक जो है वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का है, दूसरा है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का। तो फिलहाल जो है हम एन एस ई का ही ऐड कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो sahitrade में येस बैंक ऐड हो चुका है। वैसे ही अगर आपको कोई और फॉर एग्जांपल हम निफ्टी फिफ्टी सर्च कर लेंगे तो निफ्टी फिफ्टी जो है, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी कर लेते हैं फिलहाल इस वीडियो के लिए। तो यहाँ पर जो है ऐड का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी जो है आप सीधे सीधे देख सकते हो, निफ्टी फिफ्टी भी नेक्स्ट निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी जो है ऐड हो चुका है। और इसका एल टी पी क्या है, चेंज कितना हुआ है, परसेंटेज क्या है, ये सारी चीज़ें आपको यहीं पे दिख जाती है।
तो वेब पे एक एडवांटेज वो होता है व्हेन कंपेयर टू आपके मोबाइल डिवाइसेस। तो अभी जो है दोस्तों हम चले जाएंगे येस बैंक के चार्ट पर। तो येस बैंक के चार्ट देखने के लिए आप ट्रेडिंग व्यू पे जा सकते हैं, चार्ट्स पे जा सकते हैं। अगर आप इन्फो देखना चाहते हो तो इन्फो पे आप क्लिक कर सकते हो और इसकी सारी डिटेल जो है इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट, टेक्निकल, फंडामेंटल्स, फाइनेंशियल्स, ये सारी चीज़ें जो है स्मार्ट इन्वेस्ट, सारी चीज़ें आ चुकी है। स्मार्ट इन्वेस्ट में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे एस आई पी में ऐड कर सकते हो, बास्केट में ऐड सकते हो वगैरह वगैरह। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो हम फिलहाल वन डे का जो है ग्राफ देख रहे हैं। अगर आप पाँच दिन का देखना चाहते हो पाँच दिन का अवेलेबल है, एक महीने, छः महीने, फिर पाँच साल तक जो है ये ग्राफ आप देख सकते हो। नीचे अगर आप बाय सेल करना चाहते हो तो बाय सेल का भी ऑप्शन यहीं पे दिया गया है। S I P for ever order अगर आपको लगानी है, यानी जब भी ये स्टॉक जो है एक पर्टिकुलर प्राइस पे आएगा एक साल के अंदर, तब ये ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाएगी। फिर यहाँ पे market depth का भी एक ऑप्शन दिया गया है, तो बाय ऑर्डर कितने हैं, इनकी ऑर्डर्स कितने लग रहे हैं, क्वांटिटी कितनी लग रही है और इनका बिड क्या है, ये आपको बाय ऑर्डर्स में दिख रहा है। अगर सेल में चले जाओगे तो सेल ऑर्डर्स में आप यहाँ पे देख सकते हो कि आस्किंग वैल्यू क्या है, कितने क्वांटिटी में और कितने ऑर्डर्स इसके लग चुके हैं। फिर यहाँ पे एक लाइन ग्राफ आ जाता है जिससे आप बता पाओगे कि ग्राफिकली बता पाओगे देखते ही कि अच्छा है बुरा है, एक आप इंफॉर्मेटिव डिसीजन ले पाओगे। फिर वापस मार्केट्स टुडे वगैरह ये सारी चीज़ें हैं और रियल टाइम ट्रेड्स भी आपको यहीं पे दिख जाएंगे। तो वी डब्ल्यू ए पी भी यहीं से देख सकते हो आप। अगर आपको चार्ट देखना है तो यहीं से आप चार्ट भी देख सकते हो, तो चार्ट पे क्लिक कर लेना एक बार। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप देख सकते हो कि येस बैंक का ग्राफ आ चुका है और ऊपर की तरफ इसका नाम आ चुका है। तो ये पाँच यहाँ पे देख सकते हो, पाँच का इंडिकेट करता है कि एक कैंडल जो है आपकी वो पाँच मिनट की है। तो कौन सी भी कैंडल इस ग्राफ में से ले लीजिए, आपको ये पाँच मिनट का जो भी परफॉर्मेंस रहा है इस स्टॉक का आपको बता देगा। इसके अलावा यहाँ पे आप एन एस ई और बी एस ई के बीच में भी देख सकते हो। अगर आप ये चीज़ हाइड करना चाहते हो हाइड भी कर सकते हो। हाइड पे क्लिक करते ही ग्राफ जो है आपका हाइड हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे मोर पे क्लिक करते हो तो अलग-अलग चीज़ें जैसे कि trade, symbol info, copy price, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे दिख जाएंगी। और बाय और सेल का ऑप्शन जो है वो यहाँ पे भी दिया गया है। अगर आप रेड पे क्लिक करते हो तो सेल मार्केट होता है और बाय मार्केट, तो ये जो भी मार्केट प्राइस चल रहा है उसके हिसाब से आप बाय और सेल यहीं से शॉर्टकट दिया गया है। हाँ, अगर आप चाहते हो तो लिमिट वगैरह भी लगा सकते हो। देखिए अभी ये ग्राफ जो है वो मुझे थोड़ा छोटा लग रहा है, तो यहाँ पर जो है आप फुल स्क्रीन भी कर सकते हो। फुल स्क्रीन पे क्लिक करते ही एक दूसरा टैब खुल गया है और उस टैब में जो है येस बैंक का ग्राफ जो है वो पूरा पूरा खुल गया है पूरे स्क्रीन पे, यानी फुल स्क्रीन पे। तो यहाँ पर ये एक अच्छी चीज़ दी गई है। तो अगर आप जो है वो पाँच मिनट की कैंडल चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर टॉप में एक पाँच मिनट का एक लोगो दिख जाएगा या फिर आइकॉन दिख जाएगा। तो इसके हिसाब से जो है आप सेकंड्स में, मिनट्स में या फिर आवर्स में, डेज, वीक, मंथ्स, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे सेट कर सकते हो। अगर आप चाहते हो एक मिनट पे करना तो एक मिनट पे भी ये ग्राफ जो है आप सेट कर सकते हो, यानी एक कैंडल जो है यहाँ पे वो एक मिनट की बन जाती है। वहीं पे अगर हमें वापस चेंज करना है तीन मिनट पे कर सकते हो। अगर आपको एक पर्टिकुलर टाइम प्रेफरेंस अगर कुछ होगा तो यहाँ पे स्टार करके आप फेवरेट भी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर हम वन आवर पे भी चले जाते हैं तो वन आवर की कैंडल जो है यहाँ पे दिख जाती है आपको पूरी पूरी। अगर आप यहाँ पे या फिर यहाँ पे यानी एक्स और वाई एक्सिस पे स्क्रॉल कर लेते हो तो यहाँ पे ग्राफ की स्केल जो है वो आराम से बदल जाती है। तो फिलहाल जो है दोस्तों हम वापस पाँच मिनट पे चले जाएंगे। ज़्यादातर लोग जो है वो पाँच मिनट की ही कैंडल देख लेते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अगर आप ग्राफ जो है वो सिर्फ थोड़ा बहुत हिलाना चाहते हो तो आपको सिर्फ प्रेस और होल्ड करना है और ग्राफ जो है इस तरह से आप चेंज कर सकते हो, मतलब इसकी पोजीशन जो है थोड़ी बहुत ऊपर नीचे वगैरह कर सकते हो आपके लाइकिंग के अनुसार। और यहाँ पर जो है दोस्तों आप three years, one year, one day ये सारी चीज़ें देख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें वापस आपको एक दिन का पूरा पूरा ग्राफ दे देगा। और यहाँ पर जो है अगर आप वन डे पे क्लिक करते हैं तो एक दिन में कितना प्रोग्रेस हुआ है इस स्टॉक का ये दिख जाएगा, वन ईयर पे, सिक्स मंथ्स पे, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे दिख जाएंगी आपको। तो फिलहाल जो है वापस वन डे पे चले जाएंगे। तो वापस हम डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पे चले गए हैं। तो यहाँ पर जो है दोस्तों एक और चीज़ दी है, दी गई है जो कि है कैंडल्स के सेटिंग्स। कैंडल की सेटिंग्स यानी ग्राफ के सेटिंग्स जो है आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो कैंडल्स पे है। अगर आप बार्स चाहते हैं तो बार्स पे क्लिक करके जो है आपके ग्राफ यहाँ पे देख सकते हो, ग्राफ चेंज हो चुका है। वापस अगर आप चले जाते हो तो यहाँ पे लाइन ग्राफ भी आप लगा सकते हो। तो अगर आपको वो पसंद है तो वो देख लीजिए, अगर एरिया चाहते हैं तो एरिया पे भी ये चले जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप अलग-अलग तरह के ग्राफ जो है यहाँ पे देख सकते हैं। हम वापस कैंडल्स पे आ चुके हैं। और इसके अलावा आप यहाँ पे इंडिकेटर्स भी लगा सकते हो दोस्तों। तो अगर आप इंडिकेटर लगाना चाहते हैं तो अलग-अलग तरह के लगा सकते हो। Auto fib, average directional index, Bollinger band, Chaikin volatility, ये सारी चीज़ें जो है आप आराम से लगा सकते हो। और यहाँ पे मैं कितना भी स्क्रॉल करूँ, इतने सारे इंडिकेटर्स दिए गए हैं Dhan में कि आप कौन से भी चूज़ कर लीजिए आपके कैलकुलेशन हिसाब से। आप फिर उसके बाद जो है इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। तो एडवांस डिक्लाइन अगर हम लगा देते हैं फॉर एग्जांपल, तो यहाँ पर जो है नीचे एक ग्राफ आ जाता है। अगर आपको डिलीट करना है तो डिलीट पेन का ऑप्शन यानी क्रॉस दिया गया है यहाँ पे। अगर दूसरा कोई इंडिकेटर लगाते हैं for example Bollinger bands percentage में, तो यहाँ पर जो है बॉलिंजर बैंड्स भी आ चुके हैं। सिमिलरली अगर आपको बंद करना है तो बंद भी कर सकते हैं। और अलग-अलग तरह के, फॉर एग्जांपल मैं मूविंग एवरेज भी लगा दूंगा यहाँ पे। और यहाँ पर जो है दोस्तों मैंने मूविंग एवरेज सर्च कर लिया है, तो अलग-अलग तरह के मूविंग एवरेज मैं फ़िलहाल जो है एक्सपोनेंशियल यूज़ कर रहा हूँ। तो एक्सपोनेंशियल लगाते ही आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक मूविंग एवरेज की लाइन आ चुकी है और उसके भी सेटिंग जो है आप यही से कर सकते हो। तो अगर मैं सेटिंग्स पे चले जाता हूँ तो इसके इनपुट जो है लेंथ यानी कितने दिन में चाहिए, तो फॉर एग्जांपल मैं तीस पे अगर सेट कर देता हूँ तो यहाँ पे तीस दिन के हिसाब से इसका मूविंग एवरेज जो है वो दिख जाएगा आपको। अगर ये हाइड करना है तो यहीं से हाइड कर सकते हैं, यहाँ पे अगर आपको बंद करना है तो रिमूव भी कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये निकल चुका है। तो इसके अलावा दोस्तों आप Dhan में अलग-अलग तरह के लेआउट्स भी देख सकते हैं। स्क्वायर पे क्लिक करते ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अलग-अलग तरह के लेआउट्स दिए गए हैं।
तो ये लेआउट्स क्या है, देखिए अगर आप आठ ग्राफ भी देखना चाहते हैं साइड बाय साइड तो आप Dhan पे देख सकते हो। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं अभी दो पे लगा दूंगा यहाँ पे हॉरिजॉन्टल, तो ऊपर और नीचे आप देख सकते हो कि अलग-अलग तरह के ग्राफ जो है वो आ चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों कि येस बैंक के दो अलग-अलग ग्राफ आ चुके हैं। तो एक पे जो है आप आ, अलग इंडिकेटर लगा सकते हो, दूसरे पे जो है आप अलग इंडिकेटर लगा सकते हो और आपके हिसाब से आप कैलकुलेशन कर सकते हो। हाँ, अगर आप चाहते हो कि ऊपर की तरफ एक समझिए येस बैंक का चाहिए, नीचे जो है आप निफ्टी फिफ्टी लगाना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से आप Dhan लेआउट भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आप Dhan लेआउट के यहाँ पे एरो पे क्लिक कर लेते हो तो यहाँ पे जो है आपको rename, make a copy, load layout, ये सारे ऑप्शंस भी दिए गए हैं। तो इसमें अगर आप चाहते हो कि एक तरह का लेआउट, एक तरह के आपके इंडिकेटर जो है आप सेव करना चाहते हो तो सेव करके बाद में लोड भी कर सकते हो, या फिर कोई और ग्राफ के साथ भी लोड कर सकते हो, तो वो आपको प्रॉब्लम नहीं देगा। तो फिलहाल हम वापस वन पे चले जाएंगे। और scalping क्या होता है मैं अभी आपको समझा दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पर scalping मैं आपको समझा देता हूँ। तो अगर आपने यहाँ पे इन्वेस्ट करा होता 24.58 के प्राइस पे और आपने अगर समझिए 24.80 पे अगर आपके शेयर बेच दिए होते, ये ज़्यादातर इंट्रा डे करते हैं scalping लोग, तो अगर इस पीरियड में बाय और सेल करते हो तो आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट जो है आप कमा सकते हो। हाँ, scalping में ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि हाई क्वांटिटी में शेयर्स बाय करते हैं और हाई क्वांटिटी में सेल भी कर लेते हैं, तो आपका प्रॉफिट जो है बड़ा हो सकता है। हालांकि आपकी शेयर प्राइस जो है वो ज़्यादा बदली ना हो, पर क्योंकि क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है आपका प्रॉफिट जो है वो यहाँ पे ज़्यादा हो सकता है। तो इस तरह से आप scalping कर सकते हो। ये आसान भाषा में मैंने बता दिया, अगर आपको पता समझता नहीं है तो मुझे कमेंट्स में को, कोई डाउट्स वगैरह होगा तो ज़रूर बता दीजिए। तो इस तरह से scalping चलता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो जैसे मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ यहाँ पे क्रॉस हेयर आ रहा है। अगर फॉर एग्जांपल 24.55 पे मैं क्लिक कर लेता हूँ प्लस पे, तो यहाँ पे आपको तीन अलग-अलग तरह के ऑप्शंस आ जाते हैं। तो ये जो है वो buy Yes Bank at 24.55 limit, यानी जब येस बैंक का प्राइस जो है वो 24.55 पे ड्रॉप होगा उसी टाइम पे आपकी ऑर्डर एग्जीक्यूट होनी चाहिए। अगर आप सेल करना चाहते हो तो twenty five, twenty four point five five के स्टॉप पे सेल कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे सेल करते हो स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। तो यहाँ पे जो है फ़िलहाल हम क्रिएट न्यू ऑर्डर करेंगे और यहाँ पे जो है हम लिमिट पे चले जाएंगे। ये मैं एग्जांपल के लिए एक बाय कर रहा हूँ आपके सामने। इसके अलावा यहाँ पे जो है आप प्राइस सेट कर सकते हो, टिक सेट कर सकते हो। अगर आप यूनिट्स चेंज करना चाहते हो तो यूनिट्स भी कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो है लॉट प्राइस एज सच बिल्कुल नहीं है। अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो टाइम इन फोर्स और प्रोडक्ट जो है आपका इंट्राडे, एमटीएफ या फिर डिलीवरी आप चूज़ कर सकते हो।
डिलीवरी मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ, जैसे मैंने काफ़ी अलग अलग वीडियो में बताया, क्योंकि अगर आप इंट्राडे trading डिलीवरी चूज़ करके भी कर सकते हो तो फिर आपका लॉस होने के चांसेस जो है वो कम हो जाते हैं, क्योंकि वो इंट्राडे की तरह ही ट्रीट किए जाते हैं at the end of the day. अगर आप ज़्यादा होल्ड करना चाहते हो तो होल्ड भी कर सकते हो, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि साढ़े तीन बजे मेरे स्टॉक्स बिकने वाले हैं। तो यहाँ पे जो है हम बाय क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑर्डर सबमिट हो चुकी है हमारी, तो फिलहाल बंद कर देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि बाय लिमिट हमारी लग गई है, यानी ये जो स्टॉक है जब 24.5 के प्राइस पे जब भी आएगा आज के दिन में, तब हमारे ऑर्डर जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी क्वांटिटी है, यहाँ पे बाय लिमिट हमारी लग गई है क्योंकि हमने अभी तक बाय किया नहीं है। और यहाँ पे आप कैंसिल भी कर सकते हो ऑर्डर को। हाँ, अगर आपको ड्रैग करना है नीचे ऊपर, क्योंकि आपको लगता है कि ऑर्डर जो है अपनी बहुत नीचे लग गई है, बहुत ऊपर लग गई है, तो आप जो है यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हो। सिर्फ आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। आपने यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया, सिर्फ आपको मॉडिफाई ऑर्डर पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी ऑर्डर लग चुकी है वापस से। अगर आप स्टॉप लिमिट क्रिएट करना चाहते हो तो, तो इसकी स्टॉप प्राइस और लिमिट प्राइस जो है आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, यानी आप कितना प्रॉफिट लेना चाहते हो, कितना लॉस लेना चाहते हो, यहाँ पे आप एक सेट कर सकते हो। उस प्राइस पे जो है ये बाय या सेल कर देगा ऑटोमेटिकली, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो फ़िलहाल जो है हम पॉइंट फिफ्टी फाइव की लिमिट लगा देंगे और लिमिट प्राइस जो है वो सेवेंटी पे लगा देंगे। तो यहाँ पे हमने एक बाय लिमिट कर दी है दोस्तों। पर अगर हमें ये ऑर्डर जो है वो डिलीट करनी है या फिर कैंसिल करनी है तो यहाँ पे आप क्रॉस कर सकते हैं। तो क्रॉस पे क्लिक करेंगे तब आपको एक कंफर्मेशन पूछ लेगा और येस दबाने पे ये ऑर्डर जो है वो कैंसिल हो चुकी है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं वापस एक ऑर्डर लगा दूंगा जो कि मैं फ़िलहाल आपको दिखा दूंगा कि कैसे बाय या सेल होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने प्राइस डाल दी है, टिक्स डाल दिए हैं, टिक्स ऑटोमेटिकली आ जाते हैं वैसे, पर अगर आप चाहते हैं तो चेंज कर सकते हो। इंट्राडे प्रोडक्ट फ़िलहाल लगा रहे हैं हम, तो बाय पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑर्डर जो है आपकी सबमिटेड, यानी आपकी ऑर्डर एक्सचेंज को जा चुकी है। तो अभी जब येस बैंक का प्राइस जो है वो पॉइंट फाइव नाइन पे चले जाएगा, twenty four point five nine पे, तब आपकी ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगी। तो यहाँ पर जो है दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारी ऑर्डर लग चुकी है, क्योंकि प्राइस जो है हमने लिमिट जहाँ पे लगाई थी वहाँ पे आ चुकी है। तो यहाँ पे इंस्टेड ऑफ बाय लिमिट आपको यहाँ पे पॉजिटिव भी दिख रहा है, यानी आपका प्रॉफिट है। अगर ये माइनस में चले जाता है, रेड में चले जाता है, तो आपका लॉस बन चुका है और हमारे यूनिट्स हमारे जो भी है यहाँ पे लगे हुए हैं वो आप देख सकते हो। यहाँ पे एक और बटन आपको दिख जाता है जो कि है रिवर्स पोजीशन। रिवर्स पोजीशन पे अगर आप क्लिक करोगे तो अगर आपको लग रहा है कि आपको लॉस होने वाला है तो आप आपकी पोजीशन रिवर्स कर सकते हो, आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो और आपकी पोजीशन रिवर्स बिल्कुल हो जाएगी।
तो इस तरह से जो है आप यहीं से रिवर्स भी कर सकते हो अपनी पोजीशन। तो दोस्तों अगर सेल करना होगा तो दोस्तों यहीं से हम सेल भी कर सकते हैं। अगर हम क्लोज पोजीशन पे चले जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि लॉन्ग फाइव जो भी है आपकी अगर पोजीशन क्लोज करनी है क्लोज पोजीशन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो कि position close request and successfully, यानी आपके ऑर्डर की पोजीशन क्लोज की रिक्वेस्ट जा चुकी है एक्सचेंज को वापस से। और इसके अलावा यहाँ पे आपको आ, दो एरो दिख रहे हैं, एक है ऊपर का एरो, एक है नीचे का एरो, और फिलहाल जो है वो एक ही कैंडल में है। तो इसका मीनिंग क्या है, देखिए जब एरो ऊपर होता है और एक ही जो भी कैंडल पे एरो ऊपर होता है तो उसका मतलब है कि आपने इस कैंडल पे इस टाइम फ्रेम में आपने स्टॉक बाय करा था, और जो नीचे है होता है वो इंडिकेट करता है कि आपने इस टाइम फ्रेम में आपका स्टॉक जो है वो सेल करा था। तो इस हिसाब से आपको एक रेफरेंस लगा होता है कि आपने कहाँ बाय और सेल किया। जैसे कि आप यहाँ पे भी देख सकते हो मैंने यहाँ पे बाय और सेल करा था, तो यहाँ पे ग्राफ पे ही आपको पता चल जाएगा एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन से। तो दोस्तों इसके अलावा अगर हम पोजीशंस पे चले जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे जो भी क्लोज्ड पोजीशंस है, प्रॉफिट इन लॉस जो भी पोजीशन यहाँ पे लगे हुए हैं आज के या फिर इन जनरल, तो यहाँ पे आपको वो दिख जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अलग-अलग तरह के ऑर्डर हमने लगाए थे, उसका बाइंग एवरेज क्या था, सेलिंग एवरेज क्या था, एलटीपी क्या था, प्रॉफिट लॉस आपने कितना है। तो आज के दिन में मैंने थोड़ा बहुत लॉस कमाया है, कमाया है यहाँ पे, तो इन जनरल ऐसे हो सकता है, पर इन प्रॉफिट कितना है, इन लॉस कितना है, आप यहीं से देख सकते हो। और अगर आपको बाय सेगमेंट देखना है तो बाय सेगमेंट भी देख सकते हो, बाय ऑर्डर देखना है तो बाय ऑर्डर भी आप यहाँ से फिल्टर कर सकते हो। फिर आता है दोस्तों ऑर्डर्स टैब। ऑर्डर्स टैब में अगर आप चले जाते हो तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो पेंडिंग ऑर्डर का टैब है, तो आप यहाँ से पेंडिंग ऑर्डर भी देख सकते हो, एग्जीक्यूटेड ऑर्डर्स भी देख सकते हो। तो फिलहाल जो है मैंने येस बैंक के ऑर्डर खरीदे थे, तो यहाँ पे इसकी क्वांटिटी कितनी है, प्राइस कितनी है, एलटीपी सक्सेस हुआ थे कि नहीं, कैंसिल करा था कि नहीं, अगर फेल हुआ है तो फेल ऑर्डर भी यहाँ पे दिख जाता है, ऑर्डर का टाइप क्या था, इंट्राडे था, डिलीवरी था, ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे अवेलेबल करी गई है। वैसे ही अगर आप सक्सेस वाले टैब पे क्लिक कर लेते हैं तो सक्सेस भी आपको यहाँ पे दिख जाता है, फेल्ड, कैंसल्ड, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे फिल्टर लगाकर देख सकते हो। अगर आपका कोई एसआईपी शुरू है तो यहीं से एसआईपी भी आप देख सकते हो, फ्लैश ट्रेडिंग भी यहीं से कर पाओगे। फिर आपका मनी टैब आ जाता है। मनी टैब में आप देख सकते हो आपका मार्जिन कितना अवेलेबल है, कितना यूज़ करा है, विड्रॉल के लिए कितना अवेलेबल है, यानी आप बैंक में कितना वापस डालना चाहोगे, और अगर आपको और पैसे ऐड करने हैं तो यहीं से आप पैसे जो है ऐड कर पाओगे। हाँ, एक चीज़ अच्छी आ जाती है धन के ऐप में और वेब पे भी, तो यहाँ पे आपको दिख जाता है ट्रेडर्स डायरी। ट्रेडर्स डायरी में दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपने एक महीने में कितने दिन trading किया है और उन महीनों में आपने कितना प्रॉफिट या फिर लॉस कमाया है। तो यहाँ पे जितने रेड दिख रहे हैं यहाँ पे मैंने लॉस कमाया है, यहाँ पे जितने आप आ, ग्रीन देख रहे हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने प्रॉफिट कमाया। तो आप यहाँ पे डेली भी देख सकते हो, मंथली भी देख सकते हो और कस्टम रेंज भी आप यहाँ पे लगा सकते हो फ्रॉम या टू। और ओवरऑल आपका नेट प्रॉफिट एंड लॉस कितना हुआ है, ओवरऑल अपने प्रॉफिट लॉस कितना कमाया, ये सारी चीज़ें। और एक चीज़ बहुत अच्छी दिख जाती है, ये आज के दिन की समरी है दोस्तों, तो इसमें आप ब्रोकरेज चार्जेस भी देख सकते हो। तो अगर आप व्यू इन डिटेल चले जाते हो तो व्यू इन डिटेल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो रियलाइज प्रॉफिट वगैरह तो आ चुके हैं, ट्वेंटी वन ट्रेड हमने आज करे हैं और आपका ब्रोकरेज कितना लगा है। तो बाकी के प्लेटफॉर्म जो है आपको शायद ब्रोकरेज चार्जेस ठीक से ना बताए, पर Dhan पे जो है आपको सीधे सीधे आज के दिन के या फिर ओवरऑल कितने ब्रोकरेज चार्जेस अपने भरे हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। इसके अलावा अगर आप डायरी में नोट आपके रखना चाहते हो, वर्चुअल डायरी होती है ऑब्वियसली, तो वो भी आप यहीं से कर सकते हैं। दोस्तों Dhan के वेब प्लेटफॉर्म पे हमने scalping करा है, आपको वीडियो कैसे लगा मुझे बताइए। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइए। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.